मित्रों, कथा का दूसरा भाग सुनते हैं। story बहुत ही इंटरेस्टिंग है, पूरी सुनिएगा तभी आपको आनंद आएगा। चलिए कथा की ओर चलते हैं। विंध्याचल पर्वत पर शिव मूर्ति की तरफ अपना मुख करके वो राक्षस लगातार शंखनाद किए जा रहा था। शंखनाद का अर्थ ही होता था सैनिक का आवाहन करना। कुछ ही घंटों में सेना का विशाल जनसमूह वहां एकत्रित हो गया और जय शिव जय जय महादेव का उद्घोष करने लगा। राक्षस ने धीरे धीरे घूमकर अपना मुख सेना की तरफ किया। उसे देखते ही उस विशाल सेना में चुप्पी छा गई। कुछ के मुंह से अनायास ही निकल गया, राक्षस, अरे राक्षस आया। वो तड़फ उठा, हाँ हाँ हाँ, राक्षस हूं मैं, मैं राक्षस हूं, मैं अपनी इच्छा से राक्षस बना हूं। जानते हो क्यों? क्यों? अपने देश को, आर्यव्रत को, भरतखंड को इन खूंखार तुर्की हमलावरों से बचाने के लिए, क्योंकि मानवीय शक्ति से तो कोई इनसे जीत ना सकता था। इसलिए मैंने याचना करके राक्षसी शक्तियां प्राप्त की हैं। हाँ हाँ हाँ, राक्षस हूं मैं और मेरा नाम है महाकाल। महाकाल हूं मैं। चारों तरफ से आवाजें गूंज उठी, महाकाल की जय हो, महाकाल की जय हो। मैंने अपने भारत की रक्षा के लिए अपने सुंदर शरीर का त्याग कर दिया। क्या तुम में से है कोई अपना त्याग करने के लिए? है, हम हैं, हम हैं, हम हैं। हजारों हाथ ऊपर उठ गए और कुछ ही देर में समस्त सैनिकों ने अपने हाथ उठा दिए। हम करेंगे, हम करेंगे अपने देश की रक्षा के लिए, हम सर्वस्व न्यौछावर कर देंगे, राक्षस ने कहा। यही एक विकल्प है शत्रुओं को देश से खदेड़ने का। अच्छी तरह सोच लो, तुम्हारे सुंदर शरीर पर परिवर्तन हो जाएगा। स्वीकार है? तुम्हें असीम शक्ति मिलेगी, लेकिन मानव रूप में नहीं, अब तो जानवर रूप में। बोलो, स्वीकार है? एक सैनिक ने कहा, जब हम देश के लिए अपनी जान देने को तैयार हैं तो फिर जानवर बनने में हमें क्या ऐतराज होगा।
सभी सैनिक एक स्वर में बोले, हमें स्वीकार है, स्वीकार है, स्वीकार है, स्वीकार है। चारों तरफ से आवाजें विंध्याचल के पर्वत क्षेत्र में गूंज उठी, पर्वतों से टकरा उठी। अच्छी तरह समझ लो, मैं तुम्हें यह पेय पीने को दूंगा। सूर्यास्त होते ही तुम्हारा शरीर परिवर्तित हो जाएगा। रात के अंधेरे में तुम जानवर बन जाओगे और संपूर्ण रात जानवर ही बने रहोगे और सूर्योदय तक तुम्हारे पास असीम शक्ति होगी। शक्तिशाली जानवरों की शक्ति। अंततः हम सूर्यास्त के बाद ही उन आतताइयों पर हमला बोलेंगे, उन्हीं की नीति उन पर ही दोहराएंगे। वो भी रात के अंधेरे में ही मार काट करते हैं, हम भी रात के अंधेरे में उन पर आक्रमण कर देंगे। स्मरण है ना, जिस तरह तलवार को तलवार, विष को विष समाप्त करता है, उसी प्रकार से छल कपट को छल कपट से ही जीता जा सकता है। सैनिक ने कहा, हाँ हाँ, यही उचित है। तो फिर आओ, चार सैनिक मेरे पास आओ। चार सैनिक उठकर महाकाल के पास आ गए। महाकाल उनको अपने साथ उस कंदरा की ओर ले गया। चारों सैनिकों से गुफा के मुख पर लगी चट्टान हटाने को कहा। चारों सैनिकों ने मिलकर शीघ्र ही गुफा के मुख से वह पत्थर हटा दिया। महाकाल ने अंदर रखे दोनों कलश बाहर निकलवाए और स्वयं जाकर बोतल ले आया। महाकाल ने बोतल का हरा द्रव्य दोनों कलशों पर गोलाई में डाल दिया। फट के ध्वनि फट की ध्वनि के साथ दोनों के मुंह पर से ढक्कन हट गया। राजा ने उन चारों को एक एक पात्र दिया। तुम में से एक सैनिक एक पात्र में से द्रव्य निकाल कर दूसरे पात्र में डाले, दूसरे पात्र में डालता जाएगा और दूसरा सैनिक एक एक करके इन सैनिकों को पिलाता जाएगा और अंत में तुम चारों भी पी लेना। उन्होंने ऐसा ही किया। सैनिक तो हजारों थे, अतः पिलाते पिलाते दोपहर भी समाप्त होने को आई, किंतु अभी सूर्यास्त नहीं हुआ था। एक भोले सैनिक ने पूछ ही लिया, महाकाल जी, हमारा शरीर तो वैसे का वैसा ही है, परिवर्तित तो नहीं हुआ। महाकाल मुस्कुराते हुए बोला, अभी नहीं, सूर्यास्त के बाद होगा। अब उस विशाल सेना को इंतजार था तुर्कियों का और सूर्यास्त का। विगत रात्रि को राजकुमारी मधुरिमा और रंजना थकान के कारण महल के द्वार पर ही लड़खड़ाकर गिर गई थी और बेहोश हो गई थी। अगली प्रातः जब रवि रश्मियां उनके चेहरे पर पड़ी तो उनकी चेतना जागृत हो उठी। उन्होंने देखा महल बहुत विशाल था और खूबसूरत था। महल के सामने की पंक्तियों में कई फव्वारे पानी की बौछार फेंक रहे थे और उनके दोनों तरफ पुष्पों से भरी वाटिकाएं थीं। वो दोनों भागकर फव्वारों के पास गईं। शीतल जल से हाथ मुंह धोते ही शरीर में स्फूर्ति आ गई। उन दोनों ने दूर दूर तक चारों ओर दृष्टि घुमाई, कहीं कोई नजर नहीं आया। शायद अंदर महल में कोई हो, यह सोचकर वह दोनों महल में प्रवेश कर गईं। महल सुंदरता से सजावट से परिपूर्ण था, किंतु वहां भी कोई नहीं था। कहां चले गए सब और क्यों? सामने एक लंबी सी पीठिका पर मखमल का नीला वस्त्र बिछा हुआ था और उन पर रखी रंगीन टोकरियों में तरह तरह के फल और नाना प्रकार के मिष्ठान भरे रखे थे। मधुरिमा और रंजना ने जे भरकर फल और मिठाइयां खाईं और अपनी सुधा को शांत किया। उन्होंने सारा महल छान मारा, किंतु कोई नहीं दिखा। उन्होंने देखा नक्काशीदार रजत निर्मित अलमारियों में बहुत ही खूबसूरत पोशाकें हैं जो शायद राजा रानी की होंगी। चलो वस्त्र तो मिल ही गए, अब स्नान ही कर लिया जाए। वो दोनों स्नानागार को ढूंढने लगीं। शीघ्र ही महल के पीछे एक प्रांगण में उन्हें एक सुंदर सा जलाशय भी मिल गया, जिसमें गुलाब की पत्तियां तैर रही थीं। चारों ओर केवड़े की सुगंध फैली हुई थी। उन दोनों ने जलाशय में उतरकर काफी समय तक स्नान किया। स्नान करने के बाद उन्हें फिर विश्राम का मन करा, अतः वो शयन कक्ष खोजने लगी। उस महल में एक नहीं कई शयन कक्ष थे, एक से बढ़कर एक। वो एक शयन कक्ष में जाकर शैया पर बैठकर बातें करने लगी। मधुरिमा ने कहा, यहाँ की स्थिति देखकर ऐसा लगता है कि महल छोड़कर लोग एक दो दिन पहले ही गए हैं।
रंजना ने कहा, जी राजकुमारी जी, मैंने भी ऐसा ही महसूस किया है, जैसे पीठिका पर रखे फल भी ताजे ही थे और जलाशय में गुलाब की पत्तियां भी तो ताजा ही थी। लेकिन महल छोड़कर सारे ही क्यों चले गए और कहाँ चले गए? वो दोनों शैया पर से उठकर झरोखों के निकट आईं। श्वेत रेशमी लहराते हुए पर्दों को रंजना ने सरकाया। मधुरिमा ने अपने दाएं हाथ की तर्जनी के इशारे से बताया, हमें अपने सभी प्रश्नों का जवाब मिल गया रंजना। रंजना ने कहा, वो कैसे राजकुमारी जी? मधुरिमा बोली, वो देखो, दूर पहाड़ों पर एक किला नजर आ रहा है ना? रंजना ने कहा, जी राजकुमारी। मधुरिमा बोली, कदाचित इस महल के लोग और सभी नगरवासी उसी किले में चले गए हैं। यहाँ के राजा को तुर्कियों के हमले की खबर मिल गई होगी, अतः राजा ने सारी जनता को किले में स्थानांतरित कर दिया और स्वयं भी सब परिवार वहीं चले गए। तभी अचानक रंजना चहक उठी, राजकुमारी जी, हम तो कौशाम्बी में हैं। राजकुमारी मधुरिमा चकित और प्रसन्न होकर, क्या हम वत्स जनपद की राजधानी कौशाम्बी में हैं? कैसे ज्ञात हुआ? रंजना ने कहा, तनिक इधर आकर तो देखो। मधुरिमा ने एक बड़े से तैल चित्र को देखा। महारानी का तैल चित्र था जिसके नीचे लिखा हुआ था, महारानी रत्नमाला, जनपद वत्स, राजधानी कौशाम्बी। मित्रों, इस story को गौर से सुने, बहुत ही इंटरेस्टिंग है और पूरी सुनिएगा, तभी आपकी रुचि इसमें बनी रहेगी। मित्रों, चलो कथा को आगे सुनते हैं। स्थान विंध्याचल पर्वत, समय सूर्यास्त से पूर्व। चार घुड़सवार अति तीव्र गति से पर्वत की ओर जा रहे थे। चारों के चारों काले नकाब पोश, चेहरा नहीं सिर्फ नकाब के छेदों से झांकती दो चौकन्नी आंखें। गुप्तचर ने कहा, महाकाल की जय हो। महाकाल बोला, कहो गुप्तचर, क्या क्या संदेश लाए हो? प्रथम गुप्तचर ने कहा, जी महाकाल, आपने हम दोनों को उत्तर दिशा की ओर भेजा था। यहां से सौ कोस उत्तर की ओर तुर्की शिविर लगाए हुए हैं और लूट के माल की गणना कर रहे हैं, नाच नाच कर खुशियां मना रहे हैं। और जैसा कि मैंने सुना, उनका अगला निशाना राजधानी कौशाम्बी ही है।
महाकाल तीसरे गुप्तचर की ओर देखते हुए बोले, और तुम्हारा संदेश? गुप्तचर ने कहा, जी महाकाल, विंध्याचल के पीछे की तरफ तलहटी में पश्चिम दिशा में शत्रुओं का एक बहुत बड़ा शिविर है। वहां भी लूटी हुई मूर्तियां और बोरों में भरी धन दौलत, अशर्फियां और जेवरात हैं। महाकाल सेना को उच्च स्वर में आदेश देते हुए, तुम में से पांच शतक सैनिक मेरे पास आओ। सेना तो जोश में भर चुकी थी। पल भर में ही पांच शतक सैनिक महाकाल के समीप एकत्रित हो गए। महाकाल ने कहा, ध्यान से सुनो, कदाचित आज रात्रि में वे लुटेरे राजधानी कौशाम्बी पर हमला करेंगे। इसलिए तुम में से एक शतक सैनिक महल की सुरक्षा हेतु महल के चारों ओर के वृक्षों पर छिपकर महल की रक्षा करो। किंतु ध्यान रखना, सूर्यास्त होते ही तुम्हारा शरीर परिवर्तित होने लगेगा। अतः सूर्यास्त होते ही तुम वृक्षों से कूद जाना। जाओ, शीघ्र महल की ओर प्रस्थान करो। वो अग्रक एक शतक सैनिक शीघ्रता से महल की ओर दौड़ पड़े और तुम चार शतक सैनिक नगर में जगह जगह छिपकर बैठ जाना और लुटेरों को देखते ही उन पर हमला कर देना। तुम्हें जानवर बनते देख वो वैसे ही भाग जाएंगे। जाओ, अब जाओ। चार शतक सैनिक कौशाम्बी की ओर दौड़ पड़े। अभी तो महाकाल की ओर सिर झुकाए सहस्त्रों सैनिक खड़े थे, जो आतुरता से महाकाल के अगले आदेश की प्रतीक्षा कर रहे थे। अब शेष बचे सहस्त्रों सैनिकों, तुम दो भागों में विभाजित हो जाओ। शीघ्र ही वो सहस्त्रों सैनिक दाएं बाएं दो भागों में विभाजित हो गए। दाएं भाग की टुकड़ी तुम उत्तर दिशा की ओर सौ कोस की दूरी पर लगे हुए तुर्कों के शिविर में वैसे ही लूटपाट मचा दो जैसे वो मचाते हैं। जय भारत, जय हिंदुस्तान, जय जय महाकाल। दाईं तरफ की सेना उत्तर दिशा की ओर दौड़ पड़ी, जिसका मार्गदर्शन कर रहे थे प्रथम और द्वितीय गुप्तचर। अब महाकाल ने आदेश दिया बाईं तरफ की टुकड़ी को, तुम्हें शीघ्र ही विंध्याचल की पश्चिम तलहटी में तुर्कियों के सारे शिविर उखाड़ फेंकने हैं, वापस लेने हैं सारी मूर्तियों और सारी धन संपदा को। तुम्हारा मार्गदर्शन करेंगे तृतीय और चतुर्थ गुप्तचर। जय भारत, जय हिंदुस्तान के उद्घोष से संपूर्ण विंध्याचल पर्वत गूंज उठा।
जय महाकाल जय महाकाल, कहते हुए सैनिक दल पश्चिमी तलहटी की ओर दौड़ पड़े। सूर्यास्त होते ही महाकाल ने मंदिर में दीप प्रज्वलित कर शिव की आरती करी और आरती के पश्चात जैसे ही उसने अपने शरीर को सीढ़ियाँ उतरने के लिए घुमाया तो वह अचंभित रह गया। यह क्या महल के ऊपर छत से अग्नि बाणों की लगातार नीचे की ओर वर्षा हो रही है? उसके सैनिक तो महल के नीचे हैं, फिर यह ऊपर से बाण वर्षा कैसे? कहीं तुर्कियों ने महल पर अधिकार तो नहीं कर लिया? लेकिन गुप्तचरों की सूचना के अनुसार शत्रु तो अभी सौ योजन दूर है। फिर यह कौन? चिंतित हो महाकाल महल की ओर दौड़ पड़ा। वास्तव में महल के बाहर भी तो कोई नहीं था, क्योंकि महल के सारे रक्षक महाकाल के शंखनाद से भाग भाग कर पर्वत की ओर चले गए थे। महल का फाटक भी बंद करना भूल गए थे, क्योंकि शंखनाद भोर की प्रथम किरण के साथ ही गूंज उठा था। इसलिए राजकुमारी मधुरिमा और रंजना महल में प्रवेश कर गई थीं। राजकुमारी मधुरिमा और रंजना मंत्रमुग्ध हो महारानी रत्नमाला के तेल चित्र की ओर निहार रही थीं कि अचानक बाहर कुछ शोर सा गूंजने लगा। रंजना, कहीं तुर्की तो नहीं आ रहे इस महल को लूटने? आओ शीघ्रता से मुख्य द्वार को बंद करते हैं। वो दोनों भाग कर गईं और अपनी पूरी ताकत से उन दोनों ने मुख्य द्वार को बंद कर दिया। अंदर लटकी लौह जंजीरों से और काष्ठ बंधनों से कसकर द्वार को बंद कर दिया। रंजना, शीघ्रता से अपने कंधों पर तरकश बांधो। रंजना ने तीरों से भरे हुए तरकश को अपने बाएँ कंधे पर बाँध लिया। मधुरिमा ने तत्परता से कमर पर शस्त्र पेटी को लपेटा, जिसके दोनों ओर दो तलवारें लटकी हुई थी। पूरे बारह तीक्ष्ण कटारें भी कमर बंद में बंधी थी। रंजना, यह अग्नि बाणों वाले तरकश को मेरे बाएँ कंधे पर कसकर बांधो। और मधुरिमा ने अपने दूसरे कंधे पर भी तीक्ष्ण जहरीले बाणों वाला तरकश बाँध लिया। पूरी तरह अस्त्र शस्त्र से सुसज्जित होकर वो दोनों धनुष हाथ में लेकर दौड़ चली महल की छत की ओर। सही अनुमान था राजकुमारी मधुरिमा का। लुटेरों की एक टुकड़ी दूर से आती दिखाई दी।
राजकुमारी के दोनों ओर तरकस थे। शीघ्रता से दोनों ने पहले तीक्ष्ण बाणों से उन पर वर्षा कर दी, जो महल के समीप आ चुके थे। मधुरिमा ने उन्हें निशाना लगा लगा कर कटारें मारी। अचूक निशाना था वीर राजकुमारी का। बाहर कटारों से पूरे बारह तुर्की धराशायी हो चुके थे। रंजना कौन सी कम थी? उसने तो बाणों की इतनी तीव्र वर्षा करी कि दूर से आते आता ताई भी घबरा उठे। उनके अस्त्र शस्त्र तो इतनी दूर महल की ऊंची छत पर पहुंच ही नहीं पा रहे थे। और वैसे भी वो दोनों बुर्ज के कुंगरों के पीछे से छिपकर हमला कर रही थी। अतः तुर्कियों के फेंके हुए अस्त्र उन्हें छू भी नहीं पा रहे थे। सूर्यास्त्र हो चला था। अब क्रोधित चंडिका बनी मधुरिमा ने अग्निबाणों की वर्षा कर दी। तुर्की बुरी तरह झल्लाने लगे। अब उन हमलावरों ने भागने में ही अपनी भलाई समझी। विंध्याचल पर्वत के महादेव मंदिर की सीढ़ियों पर से महाकाल ने यही अग्निबाणों की वर्षा का दृश्य देखा था और चिंतित होकर दौड़ पड़ा था महल की ओर। लेकिन यह क्या, जैसे ही तुर्की वापसी के लिए मुड़े, धप धप धपा धप वृक्षों पर से सैनिक कूदने लगे। धरती पर कूदते ही वो सब सैनिक जानवर बनते जा रहे थे। विशाल भेड़िए, भयंकर सिंह और सामने ही खड़ा था एक विशाल राक्षस। तुर्कियों के तो पसीने छूट गए। पहली बार ऐसा हो रहा है, महल के ऊपर से भी मौत बरस रही है और नीचे भी चारों तरफ मौत ही मौत। कुछ चंद्रमा के प्रकाश में और कुछ अग्नि बाणों की रोशनी में राजकुमारी मधुरिमा ने भी भयंकर जानवरों और राक्षसों को देखा। उसकी तो कटारें भी समाप्त हो गई थी और तीर भी बहुत कम बचे थे। अब क्या करे, कैसे करे अपनी रक्षा? तभी रंजना चहक उठी। देखो देखो राजकुमारी जी, वो जानवर और राक्षस तो उन तुर्कियों को ही पकड़ पकड़ कर मार रहे हैं। महल की तरफ नहीं आ रहे, शत्रुओं के पीछे पीछे ही जा रहे हैं। हम दोनों सुरक्षित हैं राजकुमारी जी। मधुरिमा ने भी देखा, वास्तव में वो सब तो तुर्कियों को पकड़ पकड़ कर फेंक रहे थे और राक्षस उन्हें आदेश दिया जा रहा था, किसी को भी वापस जीवित मत आने देना। बदला बदला, मासूम नगर वासियों की मौत का बदला। कहानी कैसी लग रही है कमेंट में जरूर बताइएगा। इसका अगला भाग सुनने के लिए Dev Vaani चैनल के साथ जुड़े रहिएगा। इसके लिए आपको चैनल को सब्सक्राइब करना है और ऑल के बटन को दबाना है।
दोस्तों, आपको यह कथा कैसी लगी? अपने विचार और सुझाव कमेंट में जरूर दें। हमारी कथाओं को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें, हमारी कथाओं को शेयर जरूर करें जिससे लोगों को अच्छा ज्ञान प्राप्त हो। जय श्री राम भक्तों।